हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का E-Learning With Durgesh में। गणित शिक्षण की इस महत्वपूर्ण क्लास में मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड, पिछले क्लास में फ्रेंड हम लोगों ने डिस्कस किया था वैन हिले के जो सिद्धांत थे, उनके जो उन्होंने पांच क्रम बताए थे उनके बारे में हमने एक एक करके डिस्कस किया था। उन्होंने जो लेवल बताए थे, लेवल जीरो, उसमें क्या चीज़ें होती हैं, कैसे बालक क्या सीखता है, किन किन तथ्यों की जानकारी बालक को होती है। लेवल वन के बारे में जाना था, लेवल टू के बारे में जाना था, लेवल थ्री के बारे में और लेवल फोर के बारे में। मतलब कह सकते हैं कि पाँच मतलब जो उनके पांच क्रम थे उन्होंने बताया थे बच्चों के सीखने के जो पांच क्रम होते हैं, ख़ास तौर से गणितीय शिक्षण के बारे में उन्होंने बताया था। ज्यामितीय संरचना पर आधारित थी। पूछा जा सकता है कि वैन हेले का सिद्धांत गणित के किस स्वरूप को दर्शाता है, तो ज्यामितीय संरचना से संबंधित है, इसको आप आइडिया रख सकते हैं। तो उसको हमने बहुत ही डिटेल में बहुत ही अच्छे से पढ़ चुका है। जो साथी अभी तक उस क्लास को नहीं देखा जिन लोगों ने, उन जाकर क्लास को देख लीजिएगा एप्लीकेशन पे। और आज हम लोग पढ़ेंगे एक नए टॉपिक के बारे में जिसका नाम है गणित शिक्षण की विधियाँ, मेथड ऑफ मैथ एजुकेशन। ठीक है friend, method of math education के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, गणित शिक्षण के बारे में। तो एक एक करके इनकी विधियों के बारे में जानेंगे, क्या क्या इनका इम्प्लीमेंट है, क्या क्या इनका यूज है, कैसे कैसे हम इसका प्रयोग करते हैं और किन माध्यमों से बच्चों को इसमें सिखाया जाता है, ये सारी बातें हम लोग एक एक करके इसमें जो है जानेंगे। चलिए फ्रेंड, शुरुआत करते हैं क्लास की। सबसे पहले आगमन विधि। आगमन विधि के बारे में जान लेते हैं फ्रेंड। आगमन विधि का वास्तव में आगमन विधि क्या होती है, क्या इसका मतलब रूपरेखा होती है, कैसे हम समझते हैं आगमन विधि को। तो आगमन विधि समझ लीजिए फ्रेंड, आप एक सिंपल से तरीके से समझ लीजिएगा कि आगमन विधि का मतलब होता है कि ऐसी विधि जिसमें शिक्षक सबसे पहले उदाहरण का प्रयोग करता है, तत्पश्चात वह नियम तक पहुंचता है। मतलब बच्चों को पहले वह उदाहरण देता है और उसके बाद उदाहरण की सहायता से बच्चों को क्या है वह टॉपिक के साथ जोड़ता है, उसके बाद अपने नियम को बताता है कि किस नियम से इसको हल किया जाता है। इस प्रकार आगमन विधि का मतलब पहले उदाहरण से नियम की ओर, इस तरीके से भी आप समझ सकते हैं कि उदाहरण से नियम की ओर जो विधि होती है उसे हम आगमन की विधि कहते हैं। चलिए अब पढ़ते हैं इसके बारे में। जी हाँ, चलिए, आगमन विधि गणित शिक्षण में एक महत्वपूर्ण प्रभावशाली विधि है। ठीक है फ्रेंड, आगमन शिक्षण विधि जो होती है वह गणित शिक्षण में एक महत्वपूर्ण और प्रभावशाली विधि है। फ्रेंड, मैंने आपको बताया ना कि गणित शिक्षण बिना एग्जाम्पल के गणित की कल्पना नहीं की जाती, क्योंकि जब हम एग्जाम्पल या उदाहरणों का उदाहरणों की सहायता लेंगे तब हम चीज़ों को अच्छे से बच्चों के सामने जो है डिटेल में समझा पाएंगे और उनको संतुष्ट कर पाएंगे। यदि हम बिना एग्जाम्पल लिए डायरेक्ट नियम व सूत्रों के माध्यम से उनको पढ़ाना सिखाना शुरू कर देंगे तो वह चीज़ों को नहीं सीख पाएंगे, या जो कक्षा का माहौल है बिल्कुल नीरस हो जाएगा और बच्चे उबने लगेंगे। अर्थात आपकी जो क्लास की एक गरिमा है वह भी क्या है, उससे प्रभावित होगी। तो इस प्रकार से फ्रेंड उदाहरण गणित शिक्षण के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रभावशाली विधि है। आगे इस विधि में छात्र उदाहरणों द्वारा किसी सामान्य नियम का ज्ञान प्राप्त करते हैं। मैंने आपसे पहले ही बताया, स्टार्ट में मैंने आपसे बता दिया कि आगमन जहाँ भी आपको दिखे सर्वप्रथम आप याद रखिएगा अपने दिमाग में कि उदाहरण, उसके बाद नियम, पहले उदाहरण उसके तत्पश्चात नियम। यह प्रक्रम होता है आपको आगमन विधि को समझने का। तो जैसे कि यहाँ दिखा भी गया है कि इस विधि में छात्र पहले उदाहरण को समझते हैं, उसके पश्चात किसी सामान्य नियम की जानकारी उनको होती है। अर्थात आगमन विधि में विभिन्न उदाहरणों के द्वारा किसी नियम तक पहुंचा जाता है। बिल्कुल सही बात है। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड, चलिए आगे नियम तक पहुंचा जा सकता है। उसके बाद इस विधि के लिए गणितज्ञ लैंडल ने कहा, ये देखिए पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। गणितज्ञ लैंडल ने क्या कहा है, इनका कहना है कि जब कभी हम जब कभी हम बालकों के सम्मुख बहुत से तथ्य, उदाहरण या वस्तुओं को प्रस्तुत करते हैं और फिर इनके स्वयं के निष्कर्ष निकालने का प्रयत्न करते हैं, तब हम तब हम शिक्षण की आगमन प्रणाली का प्रयोग करते हैं। जी हाँ फ्रेंड, चलिए इसको थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं क्या कह रहे हैं कि गणितज्ञ लैंडल महोदय ने क्या कहा आगमन विधि के बारे में, ये देख लेते हैं। इनका कहना है कि जब कभी हम बालक के सम्मुख बहुत से तथ्य या उदाहरण या वस्तुएं प्रस्तुत करते हैं, तब हम इनके स्वयं के निष्कर्ष निकालने तब उनके इनके स्वयं के निष्कर्ष निकलवाने का प्रयत्न करते हैं और तब हम शिक्षण में आगमन प्रणाली का प्रयोग करते हैं। जैसे फ्रेंड आप समझिएगा इसको थोड़ा सा सरल भाषा में क्या कह रहे हैं। इनके कहने का तात्पर्य यह है कि जब भी हमें कक्षा में बच्चों को किसी नई चीज़ के बारे में जानकारी देनी होती है, कई नई नियम के बारे में जानकारी देनी होती है या कई नए तथ्य बताने होते हैं, तो हम बहुत सारे उदाहरणों का सहायता लेते हैं, बहुत सारे वस्तु एज ए उदाहरण प्रयोग करते हैं, बहुत सारे बहुत सारे तथ्य भी जो है हम उठाते हैं उनके बीच से, ऐसे तथ्यों, ऐसे वस्तु और ऐसे उदाहरणों को सहारा हम लेते हैं जो उनके दैनिक जीवन से जुड़े हुए हैं। क्योंकि यदि जो एग्जाम्पल हमारे, जो उदाहरण हमारे यदि उनके दैनिक जीवन से जुड़े रहेंगे तो बच्चे उसको समझने में, उसको सुनने में, उसको देखने में ज़्यादा रुचि लेंगे। अन्यथा जिनको बारे में अन्यथा इसके जिसके बारे में वो जानते नहीं, अगर ऐसी वस्तु ऐसी तथ्य का हम सहारा लेते हैं तो बच्चे बिल्कुल उसके प्रति आकर्षित नहीं होंगे। तो हमें यह ध्यान रखना है कि हम ऐसी वस्तु या ऐसे उदाहरण के सहारा बनाएं जो बच्चों के दैनिक जीवन से जुड़े हुए है, बच्चों के परिवेश में किसी न किसी रूप में उसके बारे में वो परिचित हों, तभी तो हमारे सब्जेक्ट के प्रति, हमारे तथ्य के प्रति, हमारे जो टॉपिक के प्रति वो आकर्षित हो पाएंगे, अन्यथा वह इसमें आकर्षित नहीं हो पाएंगे। फ्रेंड हम क्या करते हैं, उनमें बहुत सारे उदाहरण होते हैं। उदाहरण के थ्रू जब हम उनके, जैसे हमने क्या किया कि हमें कक्षा में बच्चों को जो है जानकारी देनी है जोड़ की, हमें जोड़ की जानकारी देनी है। हमने, हम क्लास में गए और हमने क्या कहा कि हम मान लीजिए अपने साथ ले गए हैं पांच फूल ले गए हैं, ठीक है, पांच फूल हम ले गए हैं। हमने कक्षा से दो बच्चों को बुलाया और मान लीजिए एक का नाम सोहन, एक का नाम मोहन है, या एक का नाम चिंटू, एक का नाम पिंटू है, जो भी आप समझ लीजिएगा, मान सकते हैं आप कुछ भी। तो हमने क्या किया कि उस पांच फूल में से दो फूल सोहन को दिया, दो फूल मोहन को दिया, सॉरी दो फूल सोहन को दिया और तीन फूल मोहन को दिया। उसके पश्चात हमने कहा कि देखिए भाई मोहन के हाथ में कितने फूल है, तो बताया भाई दो है, सोहन के हाथ में तीन है। इन दोनों को मिलाकर इन दोनों इन दोनों का फूल एक तीसरे बच्चे एक तीसरे बच्चे रामू को बुलाया और रामू को दोनों का फूल दे दिया और बताया भैया अब कितने इसके पास फूल है, तो बता दिया पाँच। तो मतलब फ्रेंड हमने उनको ये बता दिया कि अगर दो और तीन को एक साथ जोड़ा जाएगा तो पाँच उत्तर मिलेगा, दो और तीन को एक साथ जोड़ा जाएगा तो पाँच मिलेगा। इस प्रकार इस एग्जाम्पल के सहारा से हमने क्लास को जीवंत बनाया और बाद में हम क्या करते हैं, फाइनली अपने हम डिसीजन पर होते हैं कि आज हम बच्चों जोड़ के बारे में अध्ययन करेंगे। बातें तो हो गई, क्लास का माहौल बन गया कि बच्चों को जोड़ सीखना है, एक हमने एग्जाम्पल भी दे दिया। अब जोड़ के प्रति बच्चों के मन मस्तिष्क में क्या है, चीज़ें आती आने लगेंगी कि हाँ सर जोड़ सिखा रहे हैं तो जोड़ किस प्रकार से होगा। एक अच्छा एग्जाम्पल हमको जो है दे दिया गया, एक अच्छा हमने अच्छा एग्जाम्पल देकर बच्चों का माइंडसेट कर दिया है कि हाँ इस तरीके से जोड़ की प्रक्रिया होती है और हम आसानी से जोड़ की कक्षा को पढ़ा सकते हैं। मतलब हमने किया क्या फ्रेंड, उदाहरण का सहारा लिया, उदाहरण के सहारे के द्वारा हमने क्या किया, बच्चों को जो है नियम तक पहुँचाया। फ्रेंड यही है आपका कह रहे हैं कि बच्चों के सामने सम्मुख हम तथ्य प्रस्तुत करते हैं, उन तथ्यों से के द्वारा उन्हीं से निष्कर्ष निकालते हैं। मतलब अब बच्चे को खुद ही पता चल गया कि शिक्षक पढ़ाना क्या चाहता है। मतलब हमने प्रस्तावना के ऐसे प्रश्न डाले, ऐसे प्रस्तावना प्रश्न किए कि बच्चा विषय वस्तु तक शीर्षक तक पहुँच गया कि उसको पढ़ना क्या है। तो इस प्रकार से जो है हमको उदाहरण और वस्तुओं को सहारा लेना है। आगे बढ़ेंगे, चलिए इस विधि के अंतर्गत फ्रेंड हम क्या करते हैं, तीन सूत्रों का प्रयोग करते हैं। जी हाँ, ये तीन सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है, आपको ये जानकारी होनी चाहिए। सीधे तौर से हमसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि आगमन विधि के अंतर्गत कितने शिक्षण सूत्रों का प्रयोग किया जाता है, तो आपका आंसर होगा फ्रेंड कि आगमन विधि के अंतर्गत तीन शिक्षण सूत्रों का प्रयोग किया जाता है। एक एक करके जान लेते हैं। पहला है ज्ञात से अज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र, दूसरा है विशिष्ट से सामान्य की ओर शिक्षण सूत्र, और तीसरा है स्थूल से सूक्ष्म की ओर शिक्षण सूत्र। एक एक करके इनके बारे में समझेंगे और आपके सारे डाउट को क्लियर करेंगे। पहला है ज्ञात से अज्ञात की ओर। ज्ञात से अज्ञात की ओर अभी तक हम समझते आए हैं फ्रेंड। ज्ञात से अज्ञात का मतलब होता है कि जिन जिन तथ्यों, जिन वस्तुओं और जिन उदाहरण के बारे में बच्चा जानता है, समझता है, उसका सहारा लेते हुए उसको हम नियम तक पहुंचाना, यही ज्ञात से अज्ञात है। जैसे हमने बताया आपको एग्जाम्पल दिया फूल वाला, जैसे हम फूल वाले उदाहरण को की सहारा सहारा लेते हुए अब फूल के बारे में बच्चा जानता है और संख्या के बारे में परिचित है और संख्या के सामान्य बोध उसको है, तो फूल भी जानता है, संख्या के सामान्य बोध है, और इन दोनों का सहारा लेकर हमने क्या किया, मतलब इन ज्ञात चीज़ों का सहारा लेकर हमने अज्ञात जो चीज़ें थी जोड़, जैसे हमको जोड़ सिखाना तो उस अज्ञात चीज़ तक हम पहुंच पाएँ, तो यही हमारा कहता है ज्ञात से अज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र। जैसे इसके और भी एग्जाम्पल बन सकते हैं फ्रेंड, जैसे सुनिएगा, जैसे क्या है, हमें क्या है बच्चों को विज्ञान सॉरी गणित की बात करें तो गणित का ही एग्जाम्पल लेंगे। जैसे क्या करना है, हमें बच्चों को गुणा की चीज़ें सिखानी है। जैसे हमें क्या करना है, गुणा की चीज़ें सिखानी है, तो हम क्या कर सकते हैं, एक उनकी उन ऐसा एग्जाम्पल हम लोग बनाएंगे कि जैसे क्या है कि उनमें गुणा की जो अवधारणा है, मतलब ज्ञात चीज़ों को उठाएंगे। जैसे क्या करेंगे, मान लीजिए हम लोग क्या करते हैं, दो दो का जैसे दो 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 के सिक्के, दो दो के पाँच सिक्के जो है लिए रहेंगे, दो दो के पाँच सिक्के लेंगे और कक्षा के पाँच बच्चों को दे देंगे, ठीक है। उनको बताएंगे कि दो दो रुपए के मान लीजिए सिक्के दे दिया, तो एक साथ ही कितने होंगे, मतलब दो का सिक्का कितने लोगों को दिया गया, पाँच पाँच लोगों को दिया गया, क्योंकि पाँच लोगों को बुला के हमने दिया है। तो मतलब इस प्रकार से उनको बुलाएंगे, पाँच बच्चों को कक्षा से उठाएंगे और सभी को दो दो रुपये का सिक्का पकड़ा देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या कहेंगे, उसके बाद बच्चों से पूछेंगे कि भैया कितने लोगों को सिक्का मिला, तो आंसर आएगा भाई, क्योंकि उनको पता है कि पाँच लोगों को दिया गया। क्योंकि देखिए अब उदाहरण को समझिएगा फ्रेंड, ज्ञात से अज्ञात को समझिएगा, ज्ञात पता है, पांच बच्चों को भी जानते हैं, दो के सिक्के से भी परिचित है, ज्ञात बातें हैं, अभी ज्ञात बातें हैं। अब ज्ञात से हम अज्ञात की तरफ चल रहे हैं, ध्यान से समझिएगा कि हमने कक्षा से पाँच बच्चों को उठाया और पांचों बच्चों को दो दो रुपये का पाँच, मतलब दो दो रुपये का सिक्का जो है पांचों बच्चों को दे दिया, ठीक। उसके बाद किसी दूसरे बच्चे से हमने प्रश्न किया कि बताइए भाई सिक्का कितने लोगों को मिला, तो भाई आंसर देगा सर पाँच लोगों को मिला। अब बताएंगे कितने कितने रुपए का मिला, कहें दो रुपये का। तो कितने पैसे दिए गए, तो बताएंगे सर दो दो चार, मतलब बताएंगे भाई कि दो इनको, दो इनको, चार, दो इनको, छः, दो उनको आठ, दो उनको दस, मतलब बताएंगे जोड़ जाड़ के दस, क्योंकि जोड़ से परिचित हैं तब तो गुणा तक हम समझ रहे हैं ना, तो जोड़ से परिचित हैं तो दो लोग बताते भाई जोड़ के दस बदला। लेकिन तब हम उनको बताते हैं कि इसको एक और भी सरल विधि से हम लोग कर सकते हैं जिसको गुणा बोला जाता है, कि दो दो का सिक्का कितने लोगों को दिया गया, पाँच, तो दो गुणे पाँच बराबर दस। मतलब हम ज्ञात से अज्ञात, मतलब जोड़ का सहारा लेकर और संख्याओं का सहारा लेकर हमने एक नई नए विषय वस्तु की जानकारी बच्चों को दी, नया टर्म बच्चों को सिखाया गुणे के बारे में, गुणे की अवधारणा हमने बच्चों के सामने सिखाई। तो ये था फ्रेंड ज्ञात से अज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र। बात करेंगे विशिष्ट से सामान्य की ओर। विशिष्ट से सामान्य की ओर फ्रेंड इसका मतलब क्या है कि इसमें हम क्या करते हैं, कि कुछ तथ्य ऐसे होते हैं जिनमें क्या होता है, हम सीधे तौर से एग्जाम्पल पहले हम नहीं ले सकते हैं। कुछ कुछ चीज़ें होती हैं गणित की ऐसी कि जिनके लिए डायरेक्ट जो है एग्जाम्पल नहीं दिया सकता, उनके लिए पहले नियम बताना पड़ता है और नियम बताने के तत्पश्चात ही हम लोग एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो उनको हम लोग फ्रेंड विशिष्ट से सामान्य की ओर रखते हैं। मतलब पहले किसी नियम के बारे में, मतलब किसी जैसे गणित के किसी भी तथ्य के बारे में विशेष बातें बताते हैं, ठीक है, विशिष्ट ज्ञान कराते हैं, मतलब नियम के बारे में जानकारी देते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, उसके सामान्य मतलब क्या है, उसकी सरलता की तरफ जो है हम लोग चलते हैं। तो ये विशिष्ट सामान्य की ओर। अगला स्थूल से सूक्ष्म की ओर। स्थूल से सूक्ष्म की ओर क्या आता है फ्रेंड कि सबसे पहले पूरी मतलब जिस जो भी हम लोग ने जो भी हमने प्रस्तावना तैयार किया है, जो भी हमारा हम लोग का जो विषय वस्तु है, जो भी टॉपिक हम लोग पढ़ाने वाले हैं, पहले उसके बारे में बच्चों को दिखा देते हैं, बता देते हैं कि आज हम लोग ये पढ़ने वाले हैं। जैसे मान लीजिए हम लोग कक्षा दो के क्लास में गए हैं और बता दिया बच्चों के आज रोमन अंक के बारे में आपको पढ़ना है। रोमन अंक का एक चार्ट वगैरह लगा के लगा दिया और उनको पहले बता दिया कि भैया आज आप रोमन अंक के बारे में पढ़ेंगे। बाकायदा हमने जो है एक रोमन अंक का चार्ट लिया और चार्ट लेकर लगा दिया। तो मतलब हमने क्या किया, पहले स्थूल मतलब पूरे मतलब टॉपिक के बारे में उनको अध्ययन करा दिया कि आज आप रोमन नंबर पढ़ने वाले हैं, मतलब उसका पूरा स्वरूप दिखा दिया। अब हम क्या करेंगे, बारी बारी से उसके बारे में छोटी छोटी बातें बताएंगे कि रोमन नंबर में एक को आई कहते हैं, दो को डबल आई कहते हैं, तीन को ट्रिपल आई करेंगे। तो धीरे धीरे क्या करते हैं, हम उनको रोमन नंबर से रिलेटेड छोटी छोटी बातें सिखाते हैं। तो यह है फ्रेंड स्थूल से सूक्ष्म का नियम कि मतलब पहले पूरे नियम से परिचित कराना, उसके बाद एक एक करके नियम के संग्रह से परिचित कराना कि कैसे नियम बना है। यह है स्थूल से सूक्ष्म तक का नियम। तो ये थे गणित शिक्षण के आपके आगमन विधि और उससे संबंधित तीन महत्वपूर्ण शिक्षण सूत्र। एक बार रिवीजन कर लीजिएगा फ्रेंड ध्यान से। चलिए चलिए एक बार रिवीजन कर लेते हैं। आगमन विधि के बारे में आपने पढ़ा ही है। आगमन विधि क्या होता है फ्रेंड, इसमें हम इस विधि में क्या करते हैं, गणित शिक्षण में एक महत्वपूर्ण प्रभावशाली विधि आप सभी को पता है। इसमें होता क्या है फ्रेंड, आप सभी लोगों को पता है कि इसमें क्या होता है, हम उदाहरणों के द्वारा किसी सामान्य नियम का ज्ञान बच्चों को करवाते हैं। अर्थात आगमन विधि का मुख्य कर्तव्य क्या होता है, मुख्य कार्य क्या होता है, उदाहरण द्वारा किसी नियम तक पहुंचा जाता है। इस विधि के अंतर्गत गणितज्ञ लैंडल ने क्या कहा है भैया, लैंडल का कथन भी हम लोग एक बार एक बार रिवीजन कर लेते हैं कि लैंडल कथन को तो समझ चुके हैं अच्छे थे, लेकिन कहा कहा इसको एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। तो इनका कहना है कि जब कभी हम बालकों के सम्मुख बहुत से तथ्य, उदाहरण या वस्तुएं प्रस्तुत करते हैं, फिर उनके फिर इनके स्वयं के निष्कर्ष निकालने का प्रयत्न करते हैं, तब हम शिक्षण के आगमन प्रणाली का प्रयोग करते हैं। ठीक है, और इससे रिलेटेड तीन महत्वपूर्ण शिक्षण सूत्र हैं जिनके बारे में हम लोगों ने अध्ययन किया एक एक करके, ये भी रिवीजन कर लेते हैं। ज्ञात से अज्ञात की ओर, विशिष्ट सामान्य की ओर, और स्थूल से सूक्ष्म की ओर। अब बात करेंगे इनके महत्व के बारे में।
महत्व क्या होता है फ्रेंड, देख लेते हैं। आगमन विधि से बालक स्वयं में परिश्रम करने कर नवीन नियमों को खोज करता है। ठीक है फ्रेंड, पहला महत्वपूर्ण तथ्य निकलता है कि जब हम बच्चों को आगमन विधि से शिक्षण करते हैं, आगमन विधि का सहारा लेकर उनके गणित शिक्षण का कार्य करते हैं, तो उससे परिणाम क्या निकलता है कि बच्चों में स्वयं परिश्रम करके नवीन खोज करने की प्रवृत्ति विकसित होती है, जो कि बेहद लाभकारी होती है और उनके शिक्षण में काफ़ी मदद करती है। आगे बात करेंगे, बार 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 अभ्यास से यह विधि अधिक लाभप्रद होती है। देखिए, एक कहते हैं ना, एग्जाम्पल है, करत करत अभ्यास जनमत होत सुजान, करत करत अभ्यास जनमत होत सुजान। तो वही एग्जाम्पल, वही जो हमारा मुहावरा है यहाँ पर चरितार्थ होता है कि बच्चे जब किसी नियम का बार बार अभ्यास करेंगे, किसी तथ्य को बार बार प्रैक्टिस करेंगे, तो चीज़ें उनके मस्तिष्क में सेव होती जाती है। मतलब उनके माइंड में वो क्या आता है, वो मतलब वो माइंड में जो उनके मतलब वो सेव होता जाता है और वो चीज़ों को अच्छी तरीके से वो मतलब सीख लेते हैं, मथ लेते हैं और कभी भी उनको किसी प्रकार की समस्या उस विषय वस्तु में नहीं होती, क्योंकि बार बार अगर वो अभ्यास कर लेते हैं तो नियम से बहुत अच्छी तरीके से परिचित हो जाते हैं और कभी भी गलत होने की संभावना जो है वह बिल्कुल ना के बराबर हो जाती है। देखिए, जब भी हम कोई विधि पढ़ते हैं तो उसके गुण भी होते हैं और उसके दोष भी होते हैं, क्योंकि कोई भी विधि अपने आप में पूर्ण नहीं होती है। अगर कोई विधि अपने आप में पूर्ण हो जाए तो किसी अन्य विधि की आवश्यकता ही न पड़े, इसलिए सभी विधि में किसी न किसी प्रकार का दोष भी रहता है, गुण भी रहता है। तो गुण के बारे में तो हम लोगों ने पढ़ लिया, आगमन विधि के क्या क्या गुण होते हैं। अब बात करेंगे दोष के बारे में, क्योंकि बिना दोष और बिना गुण के कोई भी विधि कंप्लीट नहीं होती है। तो बात करेंगे इसके दोष के बारे में। चलिए दोष के बारे में बात करेंगे और उसके बाद फिर अगली विधि के बारे में हम लोग शुरुआत करेंगे। चलिए देखिए, इस विधि में रटने की आदत पड़ जाती है, ठीक है, जबकि गणित शिक्षण में या किसी भी प्रकार के शिक्षण में हम इस बात के पुरजोर विरोध करते हैं कि रटन तो विद्या हमको नहीं देना है, हमें बच्चों को रट्टू तोता नहीं बताना है, हमें बच्चों को रटकर नहीं पढ़ाना है, रटकर नहीं याद करवाना है, हमें उनके मस्तिष्क में समझ पैदा करनी है, समझ विकसित करना है। हमारा उद्देश्य ये है कि हम बच्चों को विषय वस्तु के प्रति उनके अंदर समझ विकसित कर सकें। तो रटन तो जो है कि क्या करता है, यह रटने की आदत पड़ जाती है। यह सबसे बड़ी बुराई है इसकी भाई। दो से पहला, इस विधि में बच्चे में रटने की आदत पड़ जाती है। इस विधि द्वारा प्राप्त ज्ञान अपूर्ण व अस्पष्ट होता है। बालकों में इस विधि द्वारा वैज्ञानिकों दृष्टिकोण, बालक में इस विधि द्वारा वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न नहीं हो पाता है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या होता है कि बालक में जो है रटने की प्रवृत्ति हो जाती है। वह क्या करता है, हमेशा एक विधि से जो है वो जिस विधि को उसने सीख लिया है उसी से रटते रहता है और उसी की तरह जो है हमेशा समस्याओं का समाधान वह करता रहता है। नवीनता उसके अंदर नहीं आती है। तो मतलब कह सकते हैं अगर नवीनता नहीं आई तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण भी नहीं उत्पन्न होगा, तो इसलिए वैज्ञानिक दृष्टिकोण का अभाव उसमें मिलता है।
इस विधि में बालक में क्या होता है, आत्मविश्वास तथा आत्मनिर्भरता की भावना पैदा नहीं हो पाती है। कहने का मतलब फ्रेंड, जब वो खुद से अपने तरीके से नई चीज़ें नहीं सोचेगा, क्रिएटिविटी नहीं होगी, तो जाहिर सी बात है उसमें किसी भी प्रकार का जो है कॉन्फिडेंस और सेल्फ मोटिवेशन नहीं आएगा। आप सभी लोग जानते हैं कि सेल्फ मोटिवेशन कब आता है, जब हम खुद से कोई चीज़ करते हैं बिना किसी सहारा के। तो खुद से हम जो कोई चीज़ करते हैं और खुद से कोई नया चीज़ करते हैं, तब हमें क्या है, सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ मोटिवेशन हमें मिलता है। तो वो चीज़ का इसमें भी अभाव होता है। दोष इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल परीक्षाओं का ट्रेंड है, दोष ही पूछा जाता है। तो देश को एक बार रिवीजन करेंगे उसके बाद पहला पॉइंट इसको बना सकते हैं हम लोग, पॉइंट के तरीके से पहला पॉइंट इसको बना सकते हैं। इस विधि में रटने की आदत सबसे बड़ा दोष है, रटने की आदत। इसको आप जरूर याद रखिएगा, बाकी का भूल जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन याद रखिएगा कि रटने की आदत पड़ जाती है, यह सबसे प्रमुख और सबसे मुख्य दोष है इसका। दूसरा, इस विधि में प्राप्त ज्ञान क्या है, अपूर्ण और अस्पष्ट होता है। कीवर्ड याद रखिएगा कि जो ज्ञान होता है वह अपूर्ण अस्पष्ट होता है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, एक ही तरीके के ज्ञान में वह संकुचित रह जाते हैं, अपने मस्तिष्क का प्रयोग और ज़्यादा नहीं करते हैं। अगला तीसरा देखते हैं फ्रेंड क्या है, बालक में इस विधि द्वारा वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न किया जाता है, उत्पन्न नहीं हो पाता, क्योंकि अपन उनका जो सोच है, सोचने और समझने के, तर्क करने की जो क्षमता होती है वो बिल्कुल सीमित हो जाती है। इस वजह से क्या होता है फ्रेंड, उनमें जो है नवीनतम दृष्टिकोण उत्पन्न नहीं हो पाता है। आगे बात करेंगे चौथे नंबर में, चौथा नंबर है फ्रेंड कि इस विधि में बालकों में आत्मविश्वास तथा आत्मनिर्भरता की भावना पैदा नहीं हो पाती है। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण दोष। तो इस तरीके से हम लोगों ने आगमन विधि को कंप्लीट तरीके से पढ़ लिया है। अब हम लोग पढ़ेंगे संश्लेषण विधि के बारे में। चलिए अब फ्रेंड हम लोग पढ़ेंगे आगमन विधि के बाद अगली महत्वपूर्ण विधि संश्लेषण विधि। तो आगमन विधि आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए क्या क्या उसके दोष थे, क्या क्या उसमें विधियाँ प्रयोग होती हैं। तो अब हम लोग संश्लेषण विधि के बारे में पढ़ेंगे। संश्लेषण विधि क्या होता है, तो यह विधि जो होती है फ्रेंड विश्लेषण विधि के विपरीत होती है। यह जो विधि होती है हमारी, यह विश्लेषण विधि के विपरीत होती है। जी हाँ, यह विधि फ्रेंड क्या होती है, विश्लेषण विधि के विपरीत होती है। विश्लेषण का मतलब होता है फ्रेंड किसी चीज़ के मतलब बारे में डीपली अध्ययन करना, उसके विपरीत होती है संश्लेषण। अब चलिए इसमें देखते क्या है कि विश्लेषण विधि जो होती है वह समस्या को भिन्न भिन्न भागों में विभाजित किया जाता है, और जबकि इस विधि में समस्या को अलग अलग पहलुओं को एक साथ एक कड़ी में जो है समायोजित किया जाता है और इस समायोजन का नया परिणाम प्राप्त होता है। चलिए समझते हैं। संश्लेषण का मतलब क्या होता है फ्रेंड, संश्लेषण का मतलब होता है, अगर शाब्दिक अर्थ संश्लेषण का आपको समझना है तो संश्लेषण का शाब्दिक अर्थ होता है इकट्ठा करना।
विश्लेषण का शाब्दिक अर्थ होता है विभाजित करना, छोटे छोटे टुकड़ों में विभाजित करना, और संश्लेषण का अर्थ होता है इकट्ठा करना। यदि आप अर्थ को समझ गए तो विधि समझने में आपको तनिक भी समय नहीं लगने वाला है, क्योंकि कहा जा रहा है कि जो हमारा भैया संश्लेषण विधि है वह विश्लेषण विधि की विपरीत है। मतलब जहाँ विश्लेषण में हम चीज़ों को तोड़ते हैं वहाँ संश्लेषण में जोड़ते हैं। ये चीज़ समझ गए आप, पूरी विधि को समझ गए। चलिए मेरे साथ देखिए क्या क्या समझना है। यह विधि विश्लेषण विधि की विपरीत विधि है। विपरीत विधि है मतलब विपरीत विधि का मतलब समझ लीजिएगा कि संश्लेषण में हम चीज़ों को इकट्ठा करके जो है नॉलेज प्राप्त करते हैं और विश्लेषण में तोड़ तोड़ के। तो बता भी जा रहा है यहाँ पर विश्लेषण विधि में समस्याओं को भिन्न भिन्न भागों में विभाजित किया जाता है, जबकि संश्लेषण, इस विधि का मतलब यहाँ पर समझ लीजिएगा, जबकि संश्लेषण विधि में जबकि संश्लेषण विधि में समस्या के अलग अलग पहलुओं को एक साथ एक कड़ी के रूप में समायोजित किया जाता है। आगे इस समायोजन इस समायोजन से नया परिणाम प्राप्त किया जाता है और इसमें हमें ज्ञात लक्ष्यों से अज्ञात लक्ष्यों को जानने की कोशिश की जाती है। इसमें थोड़ा हमें ज्ञात तथ्यों से अज्ञात ज्ञात तथ्यों की जानने की कोशिश की जाती है। हमारे आसपास जो सूचनाएं उपलब्ध होती हैं उनसे छोटी छोटी सूचनाओं की श्रृंखला हम बनाते हैं। चलिए अब इसको थोड़ा सा एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं और डिटेल में इसको समझाते हैं कि देखिए क्या होता है फ्रेंड, कि जो बच्चों के छोटे छोटे जो ज्ञान होते हैं, मतलब बच्चों के जो मतलब क्या है, बच्चा जो चीज़ें जानता है उनको हम इकट्ठा करते हैं। उनको इकट्ठा करने के बाद उसको एक कंप्लीट नॉलेज के रूप में जो है उसको एक नया ज्ञान हम लोग करवाते हैं। यही उद्देश्य है किसका फ्रेंड, संश्लेषण विधि का। फिर से सुनिएगा कि बच्चों के बारे में, बच्चों को गणित संबंधित जो छोटे छोटे ज्ञान है, मतलब जैसे वो संख्या का परिचित है उसको हम अपना मतलब शामिल कर लेंगे ज्ञान में, उसके मतलब उसके विषय वस्तु में ये संख्या के बारे में उसको परिचित है। जोड़ से जोड़ की अवधारणा वह समझता है, घटाने की अवधारणा समझता है, गुणे की अवधारणा समझता है, भाग की अवधारणा समझता है। तो मतलब जो जो चीज़ें वो समझता है उन सूचनाओं को इकट्ठा करेंगे और उसके आधार पर एक नए एक नए तथ्य की जानकारी हम उसको देने का प्रयास करते हैं। तो जो ये जानकारी हम देने का प्रयास करते हैं तो ये जो हमारी विधि है यह संश्लेषण विधि के अंतर्गत आएगी। क्योंकि फ्रेंड, क्योंकि संश्लेषण क्या क्या हम लोग छोटी छोटी चीज़ों को इकट्ठा कर रहे हैं, मतलब उसका जो छोटा छोटा ज्ञान है, पूर्व ज्ञान है, उसको इकट्ठा करके एक नए जानकारी में तब्दील कर रहे हैं। तो हम लोग काम यही कर रहे हैं कि छोटी छोटी चीज़ों को इकट्ठा करके एक कंप्लीट जानकारी के रूप में उसको जो है सूचना पहुंचा रहे हैं। तो यही काम है संश्लेषण विधि का, कि यह क्या करती है, इकट्ठा करती है। तो वही कर रहे हैं कि हम नया परिणाम प्राप्त किया जाता है, इसे तथ्यों को अज्ञात, इससे ज्ञात तथ्यों से अज्ञात तथ्यों को जानने की कोशिश की जाती है। हमारे आसपास की सूचनाओं को, सूचनाएं उपलब्ध हैं, मतलब हमारे आसपास जो सूचना उपलब्ध हैं, ज्ञात हैं, उन्हें छोटी छोटी सूचनाओं की श्रृंखला में श्रृंखला में जो है बांट कर हम क्या करते हैं, उनको ज्ञान प्रदान करते हैं। आगे बात करेंगे, इस विधि द्वारा मनोवैज्ञानिक ढंग से विषम की इस विधि द्वारा मनोवैज्ञानिक ढंग से विषय की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। कहने का मतलब फ्रेंड क्या है कि जब हम क्या करते हैं कि जब बच्चों के पूर्व ज्ञान का सहारा लेते हैं, उनके छोटे छोटे ज्ञानों को हम इकट्ठा करते हैं, तो हम मनोवैज्ञानिक ढंग से क्या है उनके बारे में हमको ज्ञान हो पाता है कि वास्तव में इस बच्चे के बच्चों का स्तर क्या है, बच्चे कितनी चीज़ें जानते हैं, कितनी चीज़ों से अभी वह अनभिज्ञ हैं। तो इन मनोवैज्ञानिक ढंग से भी हम उनके विषय में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ इस विधि द्वारा हम क्या कर सकते हैं, अनुसंधान को प्रोत्साहन मिलता है। अनुसंधान को प्रोत्साहन मिलता है कि माने मतलब क्या है कि नई नई चीज़ें, नई नई चीज़ें को करने का जो है एक मतलब एक कह सकते हैं एक तरीके से हमको उत्साह मिलता है कि बच्चों के इस विधि द्वारा हम लोग नई नई चीज़ें सिखा सकते हैं, नए नए खोज के प्रति आकर्षित कर सकते हैं। प्रत्यक्ष प्राप्त ज्ञान होने के कारण विषय रुचिकर बनता बन जाता है। कहने का मतलब फ्रेंड कि जब हम बच्चों के स्तर का पता लगा लेते हैं, बच्चों के बौद्धिक क्षमता के बारे में हमको जानकारी हो जाती है, तो हमें उनको क्या सिखाना है क्या नहीं सिखाना है इस बात को हम भली भांति समझ जाते हैं और विषय को हम किस प्रकार से रुचिकर बना सकते हैं कि वह तथ्य को समझ सकें, इसकी भी भली भांति जानकारी हो जाती है हमको। आगे इस विधि के प्रयोग से बालकों में आत्मनिर्भरता और आत्मविश्वास आता है फ्रेंड, कि जहाँ आगमन विधि में इस चीज़ की कमी होती थी वहाँ इस विधि में इसकी वृद्धि देखने को मिलती है। क्योंकि फ्रेंड क्या होता है कि बालक जब नई चीज़ें बालक सीखता है, अपने पुराने ज्ञान को आधार बनाकर जब वो नई ज्ञान सीखता है तो जाहिर सी बात है उसमें एक आत्मविश्वास, एक सेल्फ कॉन्फिडेंस और एक सेल्फ मोटिवेशन डेवलप होता है, जो कि उसके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है और काफ़ी जो है उसको विकास करता है आगे की चीज़ें सीखने में। चलिए ये तो बात हो गई इसके गुण के बारे में। अब बात करेंगे इसके दोष के बारे में। तो कुछ दोष भी पाए जाते हैं, क्योंकि हमने आपको बताया है कि हर विधि में कुछ ना कुछ गुण और कुछ ना कुछ दोष होते हैं। तो आगमन विधि में समय अधिक लगता है, आगमन विधि में समय, आगमन विधि से समय अधिक लगता है। जैसे इसमें होता क्या है फ्रेंड कि आगमन विधि से जो है, मैं यहाँ पर गलत है, इसको त्रुटि आप सही कर लीजिएगा। इसमें इस विधि में फ्रेंड क्या होता है कि आगमन विधि से ज़्यादा समय लगता है, इसलिए यह विधि क्या है, इसका दोष है। दूसरा, ज्ञान अर्जन बहुत धीमी गति से होता है। क्या है मतलब फ्रेंड क्या होता है, जब हम चीज़ों को इकट्ठा करेंगे, उनके छोटे छोटे ज्ञानों को इकट्ठा करेंगे, उसके बाद एक नए ज्ञान में उसको तब्दील करेंगे, तो इसमें टाइम तो लगेगा ही, साथ ही साथ ये प्रक्रिया अत्यंत धीमी होगी, तो जो भी इसका दोष बन जाता है। आगे, पाठ्यक्रम समय से पूरा नहीं पाए। जब हम इस विधि से शिक्षण करेंगे तो पाठ्यक्रम कभी भी समय से पूरा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यह एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है। टाइम टेकिंग प्रोसेस का है मतलब कि समय से हम लोग कोई भी पाठ्यक्रम का कार्यक्रम पूरा नहीं कर पाएंगे। आगे, अध्यापक निष्क्रिय हो जाता है। अध्यापक जो है सॉरी अध्यापक जो है निष्क्रिय हो जाता है और इस विधि इस विधि से मतलब इस विधि से सभी विषय पढ़ाए नहीं जा सकते। मतलब जो अध्यापक होता है वह क्या तरीके से वह इस विधि के अगर प्रयोग करने लगता है तो अन्य विधियों के बारे में ध्यान नहीं देता है कि अन्य और भी कुछ विधियाँ जिनके द्वारा से बच्चों को और भी चीज़ें सिखाई जा सकती हैं, वह केवल एक ही विधि पर डिपेंड हो जाता है जिससे उसकी निष्क्रियता दिखती है। साथ ही साथ इस विधि में क्या, इस विधि के द्वारा केवल हम लोग ये कुछ ही विषय तक सीमित है, मतलब ऐसा नहीं कि इसके द्वारा हम सभी विषय को पढ़ा सकते हैं, यह केवल कुछ ही विषय तक सीमित है, यह भी इसका दोष होता है। तो ये था फ्रेंड आज के दो महत्वपूर्ण विधि, पहला था आगमन विधि और दूसरा था संश्लेषण विधि। बाकी की विधियों के बारे में हम लोग कल की क्लास में चर्चा करेंगे। इस क्लास को इतना ही रखते हैं, मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक के लिए best of luck, thank you, good bye.